नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल the eduMate पर। बच्चों, हिंदी की आखिरी वीडियो में हमने किया था लेसन नंबर टेन रानी लक्ष्मीबाई की रीडिंग, और आज इस वीडियो में हम करेंगे इसी पाठ से शब्द अर्थ। तो आइए शब्द अर्थ शुरू करते हैं। पहला है अस्त्र, और अस्त्र का अर्थ है फेंक कर चलाया जाने वाला हथियार। दूसरा शब्द है शस्त्र। शस्त्र होता है हाथ में लेकर चलाया जाने वाला हथियार। अगला है अमिट। अमिट का अर्थ होता है न मिटने वाला। अगला शब्द है आक्रमण, अर्थात हमला। अगला शब्द है कृतज्ञ। कृतज्ञ का अर्थ होता है उपकार को मानने वाला। अगला है मुद्रा, यानी मुख की आकृति। अगला लथपथ। लथपथ का अर्थ है सना हुआ। अगला शब्द है विभक्त, यानी बटा हुआ। अगला शब्द सजग। सजग का अर्थ है सावधान। और आखिरी शब्द है स्मारक, जिसका अर्थ है यादगार। तो बच्चों, ये थे इस पाठ के शब्द अर्थ। आइए इसके क्वेश्चन आंसर करें। क्वेश्चन आंसर में क्या भाग है, मन्नू किस बात की जिद कर रही थी? तो बच्चों, पिछली वीडियो में हमने पाठ को पढ़ा था और हमने उसमें पढ़ा था कि मन्नू हाथी पर बैठने की जिद कर रही थी। अगला है ख भाग, पिता द्वारा भाग्य की बात कहे जाने पर मन्नू ने अपने पिता को क्या जवाब दिया? तो बच्चों, पिता द्वारा भाग्य की बात कहे जाने पर मन्नू ने अपने पिता को जवाब दिया कि उसके भाग्य में तो दस दस हाथियों की सवारी लिखी है। आगे है गह भाग, मन्नू ने गुड्डे गुड़िया के विवाह में सम्मिलित न होने का क्या कारण बताया? तो बच्चों, मन्नू ने गुड्डे गुड़िया के विवाह में सम्मिलित न होने का कारण आत्मरक्षार्थ तलवार चलाना सीखना बताया है। आगे है प्रश्न गह, मन्नू बाई अस्त्र शस्त्र चलाना क्यों सीख रही थी? तो बच्चों, मन्नू बाई अस्त्र शस्त्र चलाना इसलिए सीख रही थी क्योंकि वह समझती थी कि पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों को अपनी रक्षा की अधिक आवश्यकता है। अगला है, मन्नू बाई चंपा को क्या सीखने के लिए कहती है और क्यों?
मन्नू बाई चंपा को अस्त्र शस्त्र चलाना सीखने को कहती है ताकि उसे समय पड़ने पर वह अपनी रक्षा स्वयं कर सके, साथ ही शत्रु को शत्रुता का मजा चखा सके। छह भाग है, चंपा और मन्नू बाई के रास्ते अलग-अलग कैसे थे? चंपा का रास्ता सामान्य लड़कियों का रास्ता है, उसे विवाह करके अपनी गृहस्थी चलानी है, जबकि मन्नू बाई का रास्ता वीरता का रास्ता है। इस रास्ते पे चलकर उसे शत्रुओं से लोहा लेना है तथा वीरगति पानी है। और आखिरी प्रश्न है छह भाग, घायल लक्ष्मीबाई ने सखी सुंदर से क्या कहा? तो बच्चों, घायल लक्ष्मीबाई ने सखी सुंदर से कहा कि उसका कर्तव्य पूरा हो गया, अब वह जल्दी आकर उसे संभाले। आगे है आपकी बात। क्या भाग, मनु हाथी की सवारी करना चाहती थी, आप किसकी सवारी करना पसंद करेंगे? तो बच्चों, जिस प्रकार मनु को हाथी पसंद थे, हाथी की सवारी पसंद थी, उसी प्रकार आपको भी कोई न कोई सवारी जरूर पसंद होगी, उसका नाम आप यहाँ लिख सकते हैं। अगला है ख भाग, मनु ने घुड़सवारी और तलवारबाजी सीखी थी, आप क्या-क्या सीखना चाहते हैं? तो बच्चों, इसमें आप अपनी इच्छा अनुसार लिख सकते हैं आप क्या-क्या सीखना चाहेंगे, जैसे हवाई जहाज उड़ाना, साइकिल चलाना, गाड़ी चलाना आदि। अगला है गह भाग, नाना साहब लक्ष्मीबाई को प्यार से छबीली कहकर बुलाते थे, आपको अपने घर में प्यार से किस नाम से बुलाया जाता है? तो बच्चों, इसमें आप अगर घर पे किसी और नाम से बुलाए जाते हैं तो वो यहाँ लिखेंगे। आगे है पाठ से आगे, लक्ष्मीबाई स्वतंत्रता संग्राम में लड़ी थी और कौन-कौन से वीर वीरांगनाएं आज़ादी के लिए लड़े थे, उनके बारे में जानें। तो बच्चों, आज़ादी के लिए और किस-किस ने अपनी कुर्बानी दी है या दुश्मन से लोहा लिया है, आप यहाँ उनके नाम लिख सकते हैं। उनमें से कुछ हैं नाना साहेब, तात्या टोपे, कुंवर सिंह, सुंदर, मुंदर आदि। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। आगे का अभ्यास हम अगली वीडियो में करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक तथा शेयर करें। धन्यवाद।